अरविंद केजरीवाल भ्रष्टाचारी हैं, फंसे हुए हैं, तो अविलंब केस खोलवाइए और सजा कर दीजिए। आपके साथ रहने वाले सारे चोर, भगत सिंह, महात्मा गांधी, चंद्रशेखर आजाद, अशफाक उल्लाह और आपसे विरोध रहने वाला सब चोर। क्यों? कब्रिस्तान में अदानी अंबानी जी से पूछ के जाएंगे, टैक्स देंगे कि नहीं? हम किसी भी धर्मों के अधिकार और उसकी आज़ादी पर काला कानून आवे, इसको हम नहीं होने देंगे, इसके खिलाफ हैं। लेकिन आप मुसलमानों की जीने की आज़ादी तो छीन ही लिए, नमाज कहाँ पढ़ेंगे उसमें आप उसको आतंकवादी कह देते, और मरने के बाद भी मुसलमान को दफनाने की जमीन टैक्स देना पड़े, आपसे पूछना पड़े, या किसी भी धर्म को, ये हम नहीं चाहते। बीजेपी वाले को राहुल गांधी का इतना खौफ हो गया है, फोबिया हो गया है, राहुल राहुल, जीने पर हमला, दलितों के पढ़ने पर हमला, दलितों के जीने पर हमला, मुसलमानों के खाने पर हमला, घर बनाने पर हमला, तो अब मरने के बाद भी हमला। आप क्यों? कब्रिस्तान में अदानी अंबानी जी से पूछ के जाएंगे, टैक्स देंगे अपने ही घर में। क्या ये मामला मुसलमान से जुड़ा हुआ वक्फ है? ये तो मामला धार्मिक स्वतंत्रता और आज़ादी की है। सारा वक्फ की जमीन क्या माफिया को दे दीजिएगा? आप कुछ नहीं करने दीजिएगा। आप कल कहिएगा मंदिर का रजिस्ट्रेशन नहीं है, आज आप यहाँ हमला कर रहे हैं, कल कहिएगा गुरुद्वारे का रजिस्ट्रेशन नहीं है, कहिएगा कब्रिस्तान का रजिस्ट्रेशन नहीं है। तो आप कब्रिस्तान या किसी की ज़मीन, कोई व्यक्तिगत ज़मीन आप देख लीजिए। तो हमने कहा कि आप जिस तरीके से, हम तो सभी धार्मिक आज़ादी की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी काला कानून जो लाए हुए हैं आप किसी को खत्म करने के लिए, किसी के मरने के बाद उसकी अधिकार के लिए कब्रिस्तान में नहीं जा सकते, एक चीज थोड़ी, और सारी जमीनें पूंजीपति को देने, उस वक्फ कब्रिस्तान संवैधानिक अधिकार यात्रा, हम वो यात्रा निकालने वाले नहीं है। 6 महीना चुनाव बचा, 8 महीना तो चल दिए यात्रा निकालने, पब्लिक को ठगने, जात पात करने, कुर्सी कैसे मिलेगा उसके लिए। हम अधिकार के लिए आ रहे हैं, और ये अधिकार वक्फ कब्रिस्तान संवैधानिक यात्रा यह जो है सभी धर्मों की आज़ादी के लिए है, एक धर्मों की नहीं। हम किसी भी धर्मों के अधिकार और उसकी आज़ादी पर काला कानून आवे, इसको हम नहीं होने देंगे, इसके खिलाफ हैं। हम सभी इमारत शरीयत से हो, चाहे उलेमाओं से हो, चाहे मिल्ली काउंसिल से हो, सबके इदारा के चीफ से हम बात किए हैं। हमने कहा है और बात करेंगे जो लोग इसमें मेंबर हैं कि आप आइए। 29 तारीख से सीमांचल से यह यात्रा हम अररिया, किशनगंज, कटिहार होते हुए हम पटना आएंगे। पटना जब आएंगे तो सारे इदारे और सारे हिंदुस्तान के जो मेंबरान हैं उसको हम बुलाएंगे पटना में। तो इसलिए अधिकार काला कानून के खिलाफ है, ये किसी एक धर्म के लिए नहीं है। लेकिन आप मुसलमानों की जीने की आज़ादी तो छीन ही लिए, नमाज कहाँ पढ़ेंगे उसमें आप उसको आतंकवादी कह देते हैं, चलेगा तो उग्रवादी हो जाएगा दलित। और मरने के बाद भी मुसलमान को दफनाने की जमीन टैक्स देना पड़े, आपसे पूछना पड़े, या किसी भी धर्म को दिए हम नहीं चाहेंगे, इसके खिलाफ है।
हाँ, क्या नाम है आपका यात्रा का?
मैंने तो पहले कहा कि वक्फ कब्रिस्तान, वक्फ संवैधानिक अधिकार यात्रा
चलिए, अरविंद केजरीवाल को है आज सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई है, क्या कहेंगे?
भैया बहुत पहले मिलनी चाहिए। पॉलिटिकल वेंडेटा में किसी को जेल नहीं जाना चाहिए। भ्रष्टाचारी, अपराधी, माफिया, बलात्कारी को 3 महीने के अंदर फांसी दो या सजा करिए, स्पेशल कोर्ट बना दीजिए, उसको सफर ना करना पड़े, गलत जेल में ना रहना पड़े। रह तो गए इतने दिन जेल में, और वो भी ईडी सीबीआई का हंस गया। 10 साल में आपने हेमंत सोरेन जी को जेल भेज दिया उठा करके। तो भैया जो हाल आपने किया है ये तो दुनिया देख रही है। तो यदि अरविंद केजरीवाल भ्रष्टाचारी हैं, फंसे हुए हैं, तो अविलंब केस खोलवाइए और सजा कर दीजिए, लेकिन पॉलिटिकल नहीं, न्यायालय देखेंगी। ये गलत है, ये परंपरा गलत है। आपके साथ रहने वाले सारे चोर भगत सिंह, महात्मा गांधी, चंद्रशेखर आजाद, अशफाक उल्लाह और आपसे विरोध रहने वाला सब चोर, ये कैसे होगा सर?
तेजस्वी यादव अभी यात्रा पर निकले हुए हैं, उसको लेकर क्या कहेंगे?
मैं प्रणाम करता हूं भैया, चुनावी मौसम में सब नेता जानते हैं, दुनिया जानती है, इसलिए हम किसी यात्रा होती है लोगों के जीवन बदलने की, संघर्ष करने की। 5 विभाग में एक पिताजी निकले थे बिहार में लाश पर बटेगा, क्या हुआ? अब 5 विभाग 2-2 बार डिप्टी सीएम बने, अब 5 विभाग नर्क विभाग का क्या हुआ?
हेल्थ का क्या हुआ? RWD और PWD का क्या हुआ? अब बालू का क्या? सब विभाग मलादार तो इन्हीं के पास था, बदल देते। आप जो कहते हैं कि विशेष राज, तो विशेष राज तो आप किंग मेकर आपके पिताजी थे, तो ले लेते उस वक्त। और नमी सूची जब दोनों आदमी थे तो आप ले लेते। नमी सूची तब क्यों नहीं आपने किया जब सदन में आप दोनों थे? तो नमी सूची में आपको लाना चाहिए, आप उसको याद नहीं रहा। आज राजनीति याद आती है और सियासत के लिए आपको सब कुछ याद आता है। सब लोग यही तेजस्वी जी की यात्रा की बात हम नहीं कर रहे हैं, और भी लोग यात्रा करते हैं जिसका ना जमीन से मतलब, ना लाठी का है, ना संघर्ष किया, ना किसी की मदद किया, ना औकात है। सारे रिजेक्टेड माल जो पैसा कमा के IAS IPS और गांव में जो लोग गांव को लूट के माफिया बन करके प्रतिनिधि लोग थे, उसको कह रहा है कि MLA MP बनाएंगे हम। और भी यात्रा सत्ता से, जो सत्ता में उनको भी यात्रा काय का निकलना पड़ रहा है भाई। यात्रा किस बात की है? Pappu Yadav का यात्रा किसी अधिकार, किसी कानून को, संविधान को बचाने की, और आप लोगों का यात्रा है सत्ता में बैठने की। तो सत्ता में बैठने का यात्रा तो कई बार लोग देख चुका है, कौन ट्रस्ट करेगा?
बिहार के लॉ एंड ऑर्डर स्थिति को कैसे देखते हैं?
अरे भैया, सब नेता अपराधी माफिया के यहाँ, बालू माफिया के घर में खाना खाएगा। कोई आरा जाएगा, कोई मोकामा जाएगा, सीमान मंच पर कोई बोलेगा कि गया वो जमाना बूथ कैप्चर वाला। अब बगल में अयूब खान तो अपराधी सबको खड़ा करी हुए हैं, शहाबुद्दीन जी विरोधी, और फिर अब कह रहे हैं कि शहाबुद्दीन जी का परिवार को लाएंगे। तो वो कौन चीज था? लखीसराय में कौन चीज था? और आज मुख्यमंत्री जी जहां जा रहे हैं वो क्या है? अब कल आप मोकामा में टिकट भगत सिंह को दिए, सुभाष चंद्र बोस को, लखीसराय में क्या चंद्रशेखर आजाद को दिए? ये अभी जो बाय इलेक्शन में चुनाव दे रहे हैं ये लोग, क्या भगत सिंह महात्मा गांधी को दे रहे हैं? आरा में जो बाय इलेक्शन है, जो और पार्टी बीजेपी ने जो ज्वाइन कराता है, तो जब आप लोग सारा पार्टी और नेता जाति के क्रिमिनल अपराधी माफिया, बालू माफिया, शराब माफिया, जाति के अपराधियों को गणेश परिक्रमा करिएगा और उसी को टिकट दीजिएगा, जनता कहती है उसी को दो। ये नेता लोग भी क्या करे भाई? जनता कहता है मेरे जात के अपराधी को दो, पैसे वाले को दो, तो क्या करे भाई? तो जनता कम दोषी नहीं है, नेता तो दोषी है। और का तो सारा अपराधी माफिया को टिकट मत दीजिए, अपराध रुक जाएगा और 3 महीने में सजा करिए, करते ही नहीं है।
अच्छा, ये जीतन राम मांझी ने जिस तरह से बयान जो दिया जो शराब उनको लेकर के थोड़ी समीक्षा करेंगे।
ये सब शराबे कहता है बंद करेंगे। जितना मांझी जी बुजुर्ग हैं, एक और महात्मा गांधी नेता पैदा कहता है हम आते ही शराब खोल देंगे। अरे बाप मेरे, मेडिकल खोलिए ना, मेडिकल माफिया को ठीक कीजिए ना। मैं कह रहा हूं 6 महीने के अंदर दुनिया का नंबर 1 कर दूंगा मैं मेडिकल और एजुकेशन को, और एक भी माफियागिरी नहीं चलेगी। बिहार की जनता नहीं लूटे जाएंगे। मैं फ्री कर दूंगा जांच और मेडिसिन फ्री है, औकात तो करिए। मैं कह रहा हूं 6 महीने के अंदर भ्रष्टाचारी को मिटा देंगे। आप लोग क्यों नहीं बोलते? 6 महीने, मैं कह रहा हूं आईआईटी को लाऊंगा 6 महीने के अंदर बिहार में। साल भर के अंदर भ्रष्टाचार को मिटा दूंगा और साल भर के अंदर नंबर 1 करूंगा। ये हल्लुक मट बिलायक हो रहा है, ये सस्ती लोकप्रियता के लिए शराब शराब।
Rahul Gandhi को लेकर भी जीतन राम मांझी ने बयान दिया है, कहा है कि उन पे एक्शन होना चाहिए, वो देश विरोधी बातें करते हैं।
भैया मैं कुछ नहीं आता, ऊंट बैठी हो जाए तो गधा सोचे न होगा। सब लोग अभियान देते हैं। ये तो ट्रम्प के लिए प्रचार करने गए थे, अब बांग्लादेश के राष्ट्रपति को रखे हुए हैं, यूक्रेन में जाके इन्वॉल्व होते हैं, इजराइल में इन्वॉल्व होते हैं। ये जो बाहर विदेश में जाके कुछ कुछ बोलते हैं, ये तो डेमोक्रेसी पर बात कर रहे हैं और अपने लोग के बीच बात कर रहे हैं, भारतीय नागरिक के बीच बात कर रहे हैं। जो वहां लोग हैं इनको वोट देता है टोटल एनआरआई तो ठीक, एनआरआई ये जाता है ये कुछ बोलता है तो ठीक। यदि राहुल गांधी भारत के लोगों के बीच जाकर कह रहा है कि ये चुनाव फेयर नहीं था, तो ये कौन बड़ी बात हो गई? सही में फेयर नहीं था।
एक्शन की बात कर रहे हैं।
अपने लोगों की बात तो करनी चाहिए। अरे छोड़ो यार, इन लोगों को तो डर और खौफ राहुल गांधी का। ये लोग भगवान का नाम नहीं लेता है, खाने के पहले, मरने के पहले, सुतने के पहले। बीजेपी वाले को राहुल गांधी का इतना खौफ हो गया है, फोबिया हो गया है, राहुल राहुल। अरे भैया एक दिन तो बैठेंगे ही ना, इन बेईमानों को पता चलेगा।
पप्पू जी, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने कहा है कि सार्वजनिक मंच साझा नहीं करेंगे पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री के साथ।
ये राज्यपाल लोग तो नौकर होता है भैया, ऊपर से किसी का फरमान है। राज्यपाल का क्या दया के पात्र हैं। राज्यपाल का क्या मतलब, इतना बड़ा घर इसको राज्यपाल को मिलना चाहिए, 4 ठो रूम दो, क्यों इतना बड़ा जमीन और घर में राज्यपाल है भाई, 4 तो दो। राज्यपाल का क्या मतलब? कहेगा राज्यपाल, राज्यपाल पद हटाओ, जबरदस्ती इतना पैसा खर्चा होता है, एकदम राज्यपाल का पद हटाना चाहिए। ये संघीय व्यवस्था के लिए खतरा है।
ये राज्यपाल टाइप का कोई एजुकेशन अपना संवैधानिक काम ही करवे नहीं करेंगे। ये जाकर के किसी पॉलिटिकल पार्टी का वर्कर बन जाएंगे। क्या है ये पॉलिटिकल पार्टी का वर्कर बन के गए हैं क्या? गाली देने गए हैं? किसी सरकार को अस्थिर करने गए हैं? चुनी हुई सरकार के खिलाफ इनको भेज देता है। इस संवैधानिक पद पर गए हैं तो पहले तो इनका इतना बड़ा महल छीनिए, 4 ठो रूम दीजिए, और राज्यपाल पद की कोई जरूरत नहीं है। बकवास बात है ये।